Hello student, welcome to JE classes Meerut. My name is Ekta Bharti. आप मेरे साथ पढ़ते हैं बेसिक इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स सब्जेक्ट जो बिहार polytechnic 1st सेमेस्टर का सब्जेक्ट है। तो चलिए स्टूडेंट बढ़ते हैं अपने यूनिट सेकंड की तरफ। यूनिट सेकंड है हमारे Differential Calculus, ठीक है। तो देखो आज हमारी जो क्लास होगी वो हमारी किस पर होगी, differential of sum product quotient of two functions. कि हमें क्या करना है, दो फंक्शंस को किस तरीके से हमें डिफरेंशिएट करना है, ठीक है। और प्रोडक्ट उन दो सम डिफरेंशिएशन का सम का प्रोडक्ट, मतलब दो सॉरी दो फंक्शंस का सम करें अगर उसका डिफरेंशिएशन किस तरीके से फाइंड करेंगे, प्रोडक्ट ऑफ टू फंक्शंस का डिफरेंशिएशन किस तरीके से फाइंड करेंगे, and then quotient of two functions का डिफरेंशिएशन हम किस तरीके से फाइंड करने, करना है, ठीक है। तो आज की क्लास में हमें ये सीखना है। बाकी वैसे मैंने ये फंक्शंस आपको प्रीवियस क्लासेस में बता दिया था, ठीक है। प्रीवियस क्लास में हमने बताया था ना कि u और v टू फंक्शंस है हमारे पास, उनको प्रोडक्ट अगर लिखा हुआ है तो उसको किस तरीके से डिफरेंशिएट करेंगे, क्वोशेंट वाला भी बताया था। लेकिन चलो आज फिर इस क्लास को करते हैं। यहाँ पर देखो वहां पर हमने एक दो क्वेश्चंस किए थे, ठीक। अब देखो यहाँ पर हम क्या करते हैं, लेट करके चलते हैं। यहाँ पर हमारे दो फंक्शंस हैं, मैंने वहां पर let u and v are two functions. यहाँ पर मेरे पास क्या है, दो फंक्शन गिवन है। अगर मैं इन दो फंक्शंस का सम लूं, भाई मैंने क्या किया, इन दो फंक्शन का सम लिया u plus v, ठीक है, सम ऑफ टू फंक्शंस। मैंने क्या किया, दो फंक्शंस का सम लिया u plus v, ठीक है। क्या लिया मैंने, दो फंक्शन का सम लिया। इसको मैंने माना u plus v को मैंने f मान लिया कि ये है मेरा u plus f। अब मेरे को क्या करना है, इसको डिफ्रेंशिएट करना है। बताया था किस तरीके से करेंगे कि अगर सम है मेरे को क्या करना है, differentiate with respect to x, कि इस f फंक्शन को मेरे को डिफ्रेंशिएट करना है with respect to x, x के रिस्पेक्ट में। तो क्या होगा यहाँ पर, df over dx is equals to d over dx u plus v, यही आएगा। फंक्शन को डिफरेंशिएट करेंगे विद रिस्पेक्ट टू एक्स। और मैंने यहाँ पे बताया था आपको कि हमें यहाँ पे अगर हमारा सम में लिखा हुआ है तो हम क्या करते हैं, डिफरेंशिएट को सेपरेट कर देते हैं। भाई different d over d x को यू के साथ भी लेंगे, डी ओवर डी एक्स को हम वी के साथ भी लेंगे। तो यहाँ पर हम इसे लिख सकते हैं d u over d x plus d v over d x. ये सब चीज मैंने आपको यहाँ पर प्रीवियस क्लास में बताई थी, ठीक है। ये हमारा, अब ये तो था sum of two product, sorry sum of two functions, ठीक है। सेम एज इट इज अगर मैं यहाँ पर सब्ट्रैक्ट ऑफ टू फंक्शंस का फाइंड करूं वो भी हमारा इसी तरीके से आएगा। देखो अगर मैं उसकी यहाँ पर बात करूं तो वो क्या आएगा हमारे यहाँ पर बाय एफ, अब यहाँ पर u minus v subtract of two functions, तो डिफरेंशिएट किया with respect to x, x के रिस्पेक्ट में मैंने क्या किया, इसको डिफरेंशिएट किया, तो देखो क्या आएगा, d f over d x और that d over d x u minus v, भाई ये आएगा मेरा। अब देखो यहाँ पर हमें क्या करना है, d f over d x separate कर दें भाई, यू के साथ ले लें d u over d x minus d v over d x, ठीक है। ये है मेरा सब्ट्रैक्ट ऑफ टू फंक्शंस का। अब यहाँ पर जो बात करना है, मतलब सॉरी यहाँ पर जो बात करते हैं वो करते हैं हम यहाँ पर प्रोडक्ट ऑफ टू फंक्शंस की। अब यहाँ पे क्या करते हैं, एफ कोई फंक्शन लेते हैं और दो फंक्शन का प्रोडक्ट लेते हैं, u and u cross v। अब देखो अब हमें इसे किस तरीके से करना है, मैंने यहाँ पर क्या किया, दो फंक्शन लिए, उन दोनों की प्रोडक्ट ली, ठीक है। तो देखो मेरे को डिफ्रेंशिएट करना है इसको विद रिस्पेक्ट टू एक्स, तो इसे किस तरीके से डिफ्रेंशिएट करेंगे, d f over d x, यह है हमारा। देखो फर्स्ट को एज इट इज रखना है, ये first as it is u, और सेकंड का differentiate d v over d x, ठीक, फिर प्लस सेकंड को एज इट इज, फिर फर्स्ट का डिफ्रेंशिएट। आया समझ में क्या करना है, फर्स्ट को एज इट इज रखना है, सेकंड का डिफ्रेंशिएट करना है, फिर प्लस सेकंड को एज इट इज रखना है, फर्स्ट का डिफ्रेंशिएट करना है। ये है हमारा प्रोडक्ट रूल, इसे हम बोलेंगे यहाँ पर प्रोडक्ट रूल, ठीक है। अब ये तो है हमारा प्रोडक्ट रूल। अब बात करते हैं हम यहाँ पर डिवीजन की। अब मैंने यहाँ पर क्या लिया, दो फंक्शंस लिए और उन दोनों का डिवीजन लिया, u अपॉन में v, भाई ले सकते हैं। अब देखो इसको डिफरेंशिएट करना है, differentiate with respect to x। मैंने क्या किया, इसको x के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट किया, तो इधर तो आया हमारा df over d x equals to, यहाँ पर कैसे करना है, क्या करना है, जो डिनोमिनेटर है v उसका स्क्वायर करना है, v स्क्वायर। ये क्या है, हमें v स्क्वायर, v को न्यूमरेटर में एज इट इज रखना है, फिर डिफ्रेंशिएट करना है u को, du over dx minus फिर u को एज इट इज रखना है और डिफ्रेंशिएट करना है v को। आया समझ में क्या करना है, नीचे वाले को स्क्वायर करना है, इसको यहाँ लिखना है, फर्स्ट वाले को डिफ्रेंशिएट करना है, फिर माइनस फर्स्ट को एज इट इज रखना है और नीचे वाले को डिफ्रेंशिएट करना है। आया समझ में? ठीक है, v square, v as it is, du over dx minus u as it is, dv over dx। ये है हमारा यहाँ पर क्वोशेंट रूल, इसी को हम बोलते हैं यहाँ पर क्वोशेंट रूल। ठीक, ये है हमारे यहाँ पर क्या, क्वोशेंट रूल। ठीक है, ये हमें यहाँ पर क्या करने हैं अपने, ये चार मेथड थे जो हमें पढ़ने हैं। देखो product rule, quotient rule, main यही है यहाँ पर। ठीक, अब देखो कुछ क्वेश्चंस देखते हैं। Question number first, differentiate x into sec x with respect to x। क्या करना है, फंक्शन गिवन है, सॉल्यूशन फर्स्ट। हमारे पास फंक्शन गिवन है f x is equals to x into sec x। अब देखो यहाँ पर क्या है, दो फंक्शन है, एक हमारा क्या है एल्जेब्रिक फंक्शन x और एक क्या हमारा ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन। हमारे यहाँ पर टू फंक्शंस गिवन है और दोनों फंक्शंस की क्या गिवन है, प्रोडक्ट गिवन है। भाई प्रोडक्ट ही तो लिखी हुई है ये। अब देखो क्या करते हैं, किसी एक को फर्स्ट मान लेते हैं, इसको मैंने फर्स्ट माना, इसको मैंने सेकंड माना। अब हम यहाँ पे क्या करते हैं, यहाँ पर हमें डिफ्रेंशिएट करना विद रिस्पेक्ट टू एक्स, तो यहाँ पर मैं क्या लगाऊंगी, प्रोडक्ट रूल। ठीक है, तो बाय प्रोडक्ट रूल, प्रोडक्ट रूल के अकॉर्डिंग क्या था हमारा, df over dx is equals to u into del dv over dx plus v into du over dx। इसको u मान लो और इसको v मान लो। ठीक है, इस तरीके से करेंगे तो देखो यहाँ पर क्या आएगा, हमें क्या चाहिए, df over dx। तो देखो u, u क्या है मेरा, x, एज इट इज रखा और मैंने यहाँ पर v को डिफ्रेंशिएट किया, v क्या है मेरा, sec x। ठीक, फिर प्लस v को एज इट इज रखा, sec x as it is रखा, डिफ्रेंशिएट किया मैंने u को, u क्या है मेरा, x। ठीक है, इसको डिफ्रेंशिएट करो। अब देखो x, differentiation of sec x, ये सब पढ़ाया हुआ है। डिफरेंशिएशन ऑफ sec x क्या है, फॉर्मूला क्या था इसका, मतलब इसका डिफरेंशिएशन क्या था sec x का, sec x into tan x। ठीक है, डिफरेंशिएशन क्या है, sec x into tan x। ठीक, फिर plus sec s, sec x as it is, x की पावर n का डिफरेंशिएशन n into x की power n minus one, power आगे आ जाती है और पावर में से एक माइनस वन हो जाता है, ठीक है। तो क्या होगा, वन इंटू एक्स की पावर वन माइनस वन भाई जीरो हुआ, और हमें पता है एक्स का डिफ्रेंशिएशन क्या होता है यहाँ पर वन, ठीक है। तो देखो क्या आएगा हमारे यहाँ पर, इसको मल्टीप्लाई करें x into sec x plus, sorry यहाँ पर ये प्रोडक्ट में लिखा हुआ है, x into sec x into tan x और प्लस हमारा यहाँ पर सेक एक्स। यहाँ से मैं सेक एक्स कॉमन ले लूं तो बचा क्या यहाँ पर x tan x plus one, और यही हमारा क्या है इसका differentiation d f over d x. आया सभी को समझ में? ये है मेरे यहाँ पर d f over d x, इसका डिफ्रेंशिएशन। अब देखो पहले हम यहाँ पे कुछ फॉर्मूले देख लेते हैं। देखो अगर मैं डिफ्रेंशिएट करूं साइन एक्स को भाई d over d x, sine x का डिफ्रेंशिएशन क्या होता है कॉस एक्स, ठीक है। D over d x cos x का डिफ्रेंशिएशन माइनस के sine x, d over d x tan x का differentiation sec square x, d over d x sec x का differentiation sec x into tan x, d over d x cot x का डिफरेंशिएशन माइनस के cosec square x, d over d x cosec x का डिफरेंशिएशन माइनस के cosec x into cot x। ये हमारे कुछ ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन के डिफरेंशिएशन थे। और यहाँ पर d over d x, x की पावर n का डिफरेंशिएशन n into x की power n minus one, d over d x log e base to the power x, इसका differentiation one upon x, log sorry d over d x log a base to the power x one upon x log a base to the power e, ठीक है। D over d x यहाँ पे बचा है हमारा a की पावर x, a की पावर x का डिफरेंशिएशन a की power x log e base to the power a। ये हमारे कुछ डिफरेंशिएशन है, ये जो आपको यहाँ पर ये याद होने चाहिए, मैंने प्रीवियस क्लासेस में भी बताए थे आपको, प्रीवियस क्लास में मैंने बताए थे, ठीक है, जिससे पहले क्लास की थी उसमें ये फॉर्मूले हमने क्या किया है पढ़े हुए हैं, तो एक बार फिर लिख दिया है, फिर आप इनको यहाँ पर पढ़ लेना, ठीक है। तो देखो अब question number two, find the differential coefficient of x cube into sin x plus cos x। हमारे पास फंक्शन क्या गिवन है, F given है हमारे पास x cube into sine x plus cos x. देखो अब इसको करने के दो मेथड है यहाँ पर, या तो आप इसको क्या कर सकते हो, इस एक्स क्यूब के अंदर मल्टीप्लाई करके कर सकते हो, या फिर आप इस क्या करो, इसको इसे हम यू मान लेते हैं और इस पूरे को हम v मान लेते हैं। एक तो ये है, फिर या फिर हम देखो अगर हम इसको इस तरीके से नहीं करें तो क्या करें, इस एक्स क्यूब के अंदर मल्टीप्लाई की तो ये हो जाएगा एक्स क्यूब साइन एक्स और फिर plus x cube cos x, ठीक है। अब देखो x cube sine x, x cube cos x, तो यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, इसको यू माना, इसको वी माना, इसको डिफ्रेंशिएट किया, फिर ऐसी सेम एज इट इज इसको यू माना, इसको वी माना, यहाँ पे प्रोडक्ट रूल लगाया और यहाँ पे प्रोडक्ट रूल लगाया, इस तरीके से कर सकते हैं, ठीक है। या फिर हम डायरेक्ट एक बार में ही प्रोडक्ट रूल लगा के कर सकते हैं। तो देखो मैं ये वाला मेथड बता देती हूँ, इसको देखो हमने क्या माना, एक को फ-, यू माना, एक को वी माना। अब हम यहाँ पे क्या करते हैं, differentiate, differentiate with respect to x, x के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट किया तो इधर आया d f over d x, u as it is, differentiation of v क्या है, sine x plus cos x, ठीक है। फिर plus v as it is, sine x plus cos x है, और डिफरेंशिएट ऑफ एक्स क्यूब, यह है मेरा डिफरेंशिएशन। अब देखो यहाँ पर क्या आया, x cube d over d x sine x plus cos x. अब देखो sine x plus cos x, दो ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस का क्या लिखा हुआ है, सम, तो हम क्या कर सकते हैं भाई, अलग अलग डिफरेंशिएट कर सकते हैं। देखो या डायरेक्ट करो, देखो या चलो लिख ही देती हूँ मैं यहाँ पर d over d x sine x फिर plus d over d x, एक बता रहे हैं, फिर बाकी के हम डायरेक्ट करेंगे, ठीक है। तो d over d x cos x भाई कर दिया ऐसे, फिर plus sine x cos x as it is, और अभी बताया d over d x, x की पावर एन का एन इंटू एक्स की पावर एन माइनस वन, तो थ्री एक्स की power n minus one, three minus one, यह है मेरा। अब देखो यहाँ पर आया एक्स क्यूब, साइन एक्स का differentiation cos x, cos x का डिफरेंशिएशन माइनस के साइन एक्स, तो ये आ गया माइनस के साइन एक्स, ठीक है, प्लस है तो प्लस माइनस माइनस। नेक्स्ट हमारा यहाँ पर sine x plus cos x as it is, और ये आया हमारा थ्री एक्स की पावर टू, ठीक है, थ्री माइनस वन टू। अब हम यहाँ पे क्या करते हैं, इस एक्स क्यूब के अंदर मल्टीप्लाई कर ले, भी कर सकते हैं। देखो x cube cos x minus x cube sine x plus three x square sine x plus three x square cos x. Cos x वाले टर्म एक साथ ले लें, भाई हम क्या करते हैं, ये cos x है, इसके cos x है, इसको एक साथ ले तो यहाँ से देखो x square cos x common आएगा, तो यहाँ पे जो बचेगा वो बचेगा x प्लस थ्री, भाई यही बचेगा। सेम एज इट इज यहाँ से तुम्हारा क्या कॉमन आएगा, यहाँ से भी हमारा three x square sorry x square sine x common ले ले, तो यहाँ पे बचेगा हमारा three minus x, three minus x ये बचेगा, ठीक है। और यही हमारा इसका क्या है solution, d f over d x. आया समझ में किस तरीके से किया, ठीक है। अब देखो next question, question number third, find the differential coefficient of the following functions. कुछ फंक्शंस गिवन है, उसका हमें क्या करना है, डिफरेंशिएशन करना है। सेम एज इट इज देखो क्वेश्चन फर्स्ट है हमारा, ये f गिवन है हमारे यहाँ पर e की power x cos x plus sine x, इसको डिफरेंशिएट करना है। इसको मैं मान लेती हूँ भाई ये आ गया मेरा u और ये मेरा v, ठीक है। Differentiate with respect to x, x के रेस्पेक्ट में मैं क्या करती हूँ, इसको डिफरेंशिएट कर देती हूँ। तो देखो डिफरेंशिएट करेंगे तो क्या आएगा, d f over d x, और यहाँ पर देखो u as it is differentiation of v, v क्या है cos x plus sine x, ठीक, फिर plus v as it is cos x plus sine x, और यहाँ पर आया मेरा डिफरेंशिएशन ऑफ e की पावर x, भैया यही आया, ठीक है। अब देखो e की power x as it is, यहाँ पर देखो टू ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस का सम है और उसका डिफरेंशिएट करना है, d over d x cos x का डिफरेंशिएशन माइनस के साइन एक्स, ठीक है, फिर प्लस साइन एक्स का डिफरेंशिएशन cos x, अब अंदर करके नहीं लिखा, यहाँ पर हमने डायरेक्ट लिख दिया है, ठीक है। फिर यहाँ पर cos x plus sine x, differentiation of e की पावर x, ये रह गया था हमारा एक्सपोनेंशियल फंक्शन। यहाँ पर देखो डिफरेंशिएशन ऑफ e की पावर x का जो डिफरेंशिएशन होता है वो होता है हमारा यहाँ पर e की पावर x ही होता है, ठीक है, ये भी ध्यान रखना। तो यहाँ पर ये आएगा e की पावर x।
अब देखो मल्टीप्लाई करते हैं अंदर, माइनस ई की power x sine x plus e की power x cos x plus e की पावर एक्स कॉस एक्स और प्लस ई की पावर एक्स साइन एक्स। अब देखो ये प्लस ई की पावर एक्स साइन एक्स से ये माइनस ई की power x sine x cancel हुआ, तो बचा क्या यहाँ पर हमारा ई की power x cos x plus e की पावर एक्स कॉस एक्स, तो ये क्या हो गया टू ई की पावर एक्स कॉस एक्स, और यही है हमारा d f over d x, और यही हमारा क्या है इसका सॉल्यूशन। आया सभी को समझ में? ठीक। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन टू। अब यहाँ पर क्या कह रहा है, ये फंक्शन गिवन है, इसको मैं एफ मान लेती हूँ, ठीक। भाई ये ऊपर वाला यू है और नीचे वाला ये v function है। यहाँ पर हम क्या करेंगे, by quotient rule, quotient rule है भाई डिवीजन के फॉर्म में लिखा हुआ है, तो हम यहाँ पे लगाएंगे by quotient rule. Quotient rule क्या था, d over d x, d f over d x is equals to v square, v as it is d u over d x minus u as it is d v over d x, ये था हमारा, ठीक है। तो देखो same as it is differentiate with respect to x, x के रेस्पेक्ट में हम इसे डिफरेंशिएट कर रहे हैं, तो d f over d x भाई आया d f over d x, ठीक है। अब देखो v, v का स्क्वायर तो sine x plus cos x का स्क्वायर, ये हुआ v as it is differentiation of u, u क्या है sine x minus cos x, ठीक है। फिर माइनस एज इट इज, फिर हमें क्या करना है, u as it is रखना है यहाँ पर sine x minus cos x और डिफरेंशिएट करना है v को, तो यहाँ पर आया d over d x, v की वैल्यू क्या है sine x plus cos x, भाई ये वैल्यू है, ठीक है। अब देखो यहाँ पर क्या करेंगे, अब यहाँ पर देखो ये sine x as it is, sine x plus cos x as it is रखा। देखो differentiation of sine x minus cos x, sine x का डिफरेंशिएशन कॉस एक्स और कॉस एक्स का डिफरेंशिएशन माइनस के sine x minus minus plus, ठीक, फिर minus sine x minus cos x ये आया। अब हम इसको डिफरेंशिएट करते हैं, देखो differentiation of sine x plus cos x, sine x का डिफरेंशिएशन कॉस एक्स और कॉस एक्स का माइनस के साइन एक्स, भैया आया हमारा। और अपॉन में क्या चल रहा है, अपॉन में है हमारा यहाँ पर sine x plus cos x का होल स्क्वायर, भैया आया हमारा, ठीक है। अब देखो ये क्या है, sine x plus cos x, cos x plus sine x, भैया ये तो दोनों सेम ही लिखे हुए हैं, इसे मैं लिख सकती हूँ sine x plus cos x का होल स्क्वायर भाई लिख सकते हैं, ठीक है। आप देखो ये लिखा हुआ है sine x minus cos x और ये cos x minus sine x, इसमें से मैं माइनस कॉमन ले लूं, माइनस कॉमन लेंगे तो माइनस माइनस प्लस हुआ और यहाँ पे आ जाएगा sine x minus cos x का होल स्क्वायर, लिख सकते हैं। यहाँ से मैंने माइनस कॉमन लिया तो sine x minus cos x हुआ, ये भी sine x minus cos x, तो sine x minus cos x square, जो माइनस कॉमन लिया तो माइनस माइनस प्लस, और अपॉन में क्या है हमारे यहाँ पर sine x plus cos x का होल स्क्वायर भैया है हमारा। आप देखो या तो आप यहाँ पे आइडेंटिटी ओपन कर दो, ठीक है, क्या कर सकते हैं, आइडेंटिटी ओपन करके कर सकते हैं, या फिर आप क्या करो यहाँ पर इसको भैया डिनोमिनेटर में लिखा हुआ है इसको सॉल्व करके कर सकते हैं। देखो हम क्या करते हैं, इसको सेपरेट कर देते हैं, sine x plus cos x का होल स्क्वायर अपॉन में sine x plus cos x का होल स्क्वायर, ठीक, फिर plus sine x minus cos x का होल स्क्वायर अपॉन में sine x plus cos x का होल स्क्वायर। ये हुआ हमारा। देखो ऐसा करने से क्या होगा, ये तो हमारा कैंसिल होकर वन आया, प्लस ये बचा मेरा, इसको मैंने लिख दिया sine x minus cos x upon में sine x plus cos x का होल स्क्वायर, लिख सकते हैं इसको इस तरीके से भाई, लिख सकते हैं, ठीक। अब देखो अब यहाँ पर क्या करो, वन प्लस मैंने यहाँ से अंदर से साइन एक्स कॉमन लिया तो यहाँ पे आया one minus cos x upon में sine x, same as it is नीचे यहाँ पे साइन एक्स कॉमन लिया तो यहाँ पे आया one plus cos x upon में साइन एक्स, ठीक है, और ये हमारा चल रहा है होल स्क्वायर। ऐसा करने से सिंप्लीफिकेशन ही करना है सिर्फ, साइन एक्स से साइन एक्स कैंसिल हुआ, वन प्लस ये आया यहाँ पे one minus cot x upon में वन प्लस कॉट एक्स का होल स्क्वायर। आया सभी को समझ में? यहाँ पर क्या है one plus cot x one minus cot x का होल स्क्वायर, ठीक है। अब देखो अब हम इसे क्या कर सकते हैं यहाँ पर भाई, अब क्या कर सकते हैं यहाँ पर देखो one plus one minus cot x upon one plus cot x, देखो कॉट ए माइनस बी की आइडेंटिटी लगाएं, cot A cot B minus one upon में वन प्लस। आइडेंटिटी से अच्छा है हम यहाँ पर क्या करें, इसको यहाँ से ना इसको हटा देते हैं। देखो बाकी वरना हम इसको वहीं पर भी छोड़ सकते हैं, वरना हम यहाँ पर देखो दूसरे तरीके से भी कर सकते हैं। यहाँ पर इतना लिखा हमने, यहाँ पर हम क्या करें, ए प्लस बी के होल स्क्वायर की आइडेंटिटी ओपन करें, sine square theta plus cos square theta plus two sine x cos x, ठीक है। यहाँ पर ए माइनस बी की आइडेंटिटी ओपन करें, sine square x plus cos square x और माइनस के two sine x cos x, ठीक है। और अपॉन में यहाँ पर है हमारा sine x plus cos x का होल स्क्वायर। देखो ऐसा क्यों किया, हमें पता ही है इससे ये कैंसिल आउट हो रहा है, प्लस टू साइन एक्स से minus two sine x cancel out हुआ, और देखो हमें पता ही है sine square theta plus cos square theta one, भाई आइडेंटिटी है trigonometric identity, sine square theta plus cos square theta is equals to one, तो ये वन प्लस वन और नीचे आया sine x plus cos x का होल स्क्वायर, भाई लिख सकते हैं। तो ये आया मेरा यहाँ पर टू अपॉन में sine x plus cos x का होल स्क्वायर। इसको आप यहीं पर भी छोड़ सकते हैं। देखो हो गया डिफरेंशिएशन, या फिर जो यहाँ पर किया था बाकी आप यहाँ पर भी छोड़ोगे तो ये भी हमारा आंसर ठीक ही है। अब देखो ये आया मेरा two sine x plus cos x का होल स्क्वायर, ठीक। देखो अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, देखो अब क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या है हमारे पास, फंक्शन गिवन है भाई, ये हमारे पास y मान लें इसे, थर्ड है क्वेश्चन। अब मेरे को क्या करना है, डिफ्रेंशिएट करना है विद रिस्पेक्ट टू x। अब क्या लिखा हुआ है, देखो दो फंक्शन की सम लिखी हुई है, तो मैं इसे लिख सकती हूँ d over d x e की power x sine x plus x की पावर एन कॉस एक्स, भाई यही तो लिखा हुआ है ये, ठीक है। क्या किया मैंने, डिफ्रेंशिएट किया इसको विद रिस्पेक्ट टू एक्स, तो इस भाई पूरे को इस तरीके से लिखा। अब देखो यहाँ पे क्या लिखा है, इसको हम दो फंक्शन माने, एक फंक्शन ये है, एक फंक्शन ये है, इनका क्या लिखा हुआ है सम, तो हम क्या करते हैं सेपरेट करें, d over d x e की power x into sine x, ठीक है, फिर plus d over d x x की power n into cos x, और यहाँ पर ये हमारा चल रहा है d y over d x. अब देखो यहाँ पर भाई, यहाँ पर हमारी क्या लिखी हुई है, ये प्रोडक्ट लिखी हुई है, भाई दो फंक्शंस की प्रोडक्ट है, कर सकते हैं। यहाँ पर प्रोडक्ट रूल लगाओ, ये u ये v, ऐसी सेम एज इट इज, यहाँ ये u ये v, तो लगाओ देखो क्या आएगा, d over d x, sorry हमने यहाँ पे प्रोडक्ट रूल लगानी है, u as it is differentiation of sine x v का, फिर plus v as it is, फिर डिफरेंशिएशन ऑफ u, u क्या है e की पावर x, ये डिफरेंशिएट हुआ, फिर प्लस अब इसका करो u as it is x की power n as it is, और फिर डिफरेंशिएशन ऑफ v तो cos x है, फिर plus cos x as it is v as it is मतलब, और फिर डिफरेंशिएशन ऑफ x की पावर n, भैया आएगा हमारा डिफरेंशिएशन, प्रोडक्ट रूल लगा दिया हमने। अब e की power x differentiation of sine x cos x, फिर प्लस साइन x e की पावर x का डिफरेंशिएशन e की पावर x, फिर प्लस इसका किया x की power n as it is differentiation of cos x minus के साइन x, फिर plus cos x as it is differentiation of x की power n, n into x की पावर n माइनस वन, तो n इंटू एक्स की पावर n माइनस वन। तो देखो यहाँ पर क्या आया, ये e की power x cos x plus e की power x sin x minus x की पावर n sin x, और यहाँ पर आया प्लस n x की power n minus x cos x। भैया आया हमारा डिफरेंशिएशन। अब देखो इतना आ गया। अब हमें यहाँ पर करना क्या है, यहाँ पर या तो आप इसको एज इट इज छोड़ सकते हैं, या फिर आप e की पावर x कॉमन, भाई e की पावर x वाले ले लें sin x, e की पावर x ही तो है, या देखो हम इसमें क्या कर सकते हैं, e की पावर x यहाँ से कॉमन ले लें, भाई इसमें कर सकते हैं ना, यहाँ पर इसको थोड़ा सा सेपरेट करके लिख दें इसमें से, और यहाँ भी इसमें से कॉमन लेंगे। देखो यहाँ से e की पावर x कॉमन लूंगी तो आएगा cos x plus sin x, ठीक। यहाँ पर देखो x की पावर n है, यहाँ पे x की पावर n माइनस वन है, तो मैं यहाँ से अगर मैं x की प्लस में x की पावर n माइनस वन ही कॉमन ले लो तो यहाँ आएगा n इंटू कॉस एक्स, इसको पहले लिखा, फिर माइनस x की पावर n कॉमन लिया है, ठीक है, तो माइनस वन है, यहाँ पर हो जाएगा x इंटू साइन एक्स। भैया अगर देखो x की पावर n की मल्टीप्लाई करेंगे इससे तो n minus one plus one, तो plus one minus one cancel होगा, जब भी x की पावर n ही आएगा, ठीक है। या हम इसको इस तरीके से लिख सकते हैं, और ये है हमारा dy over d x, बाकी तो कुछ कॉमन आएगा ही नहीं, जो हम इसको सेपरेट करके लिख दें तो यही हमारा इसका क्या है, आंसर है। आया सबको समझ में, ठीक है। ये कैसे क्या है, यहाँ पर देखो ये चीज ध्यान रखना, x की पावर n कॉमन लिया, और नहीं तो आप यहाँ पे x भी कॉमन लोगे तो आप इसे इस तरीके से लिख देना, x की पावर n कॉमन लिया तो यहाँ पे बचा मेरा n इंटू एक्स की power minus one cos x और माइनस साइन एक्स, ठीक है, इस तरीके से लिख देना, मर्जी आपकी, ठीक है। मैंने पॉजिटिव बनाने के लिए यहाँ पर x की पावर n माइनस वन कॉमन ले लिया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर फोर, ये है हमारा y, क्वेश्चन रूल है भाई, ये u है और ये v है, तो differentiation with respect to x क्या लगा रहे हैं हम यहाँ पर, क्वोशेंट रूल। अब देखो क्वोशेंट रूल है क्या, dy over dx is equals to क्या करना है, वन प्लस थ्री, सॉरी माइनस में वन माइनस थ्री की पावर x का स्क्वायर, वन माइनस थ्री की power x, differentiation of one plus three की power x minus one plus three की power x as it is, differentiation of one minus three की पावर एक्स। यह है हमारा डिफ्रेंशिएशन। अब देखो भाई क्वोशेंट रूल लगा दिया, अब डिफ्रेंशिएट करो ए की पावर एक्स का डिफ्रेंशिएशन क्या होता है, देखो वन माइनस थ्री की power x as it is, differentiation दो सम मतलब दो फंक्शन का सम लिखा हुआ है भाई, कांस्टेंट टर्म का डिफरेंशिएशन जीरो होता है तो जीरो प्लस, और बताया था अभी d over d x a की पावर एक्स का डिफरेंशिएशन ए की power x log e base पर ए, ये होता है। तो थ्री की पावर एक्स, ए की वैल्यू क्या है थ्री, तो थ्री की power x log e base पर थ्री, भाई लिख सकते हैं इसको ऐसे, थ्री की power x log e base to the power three, ठीक है। फिर इसको हम हटा दें यहाँ से, माइनस वन प्लस थ्री की power x same as it is zero minus three की power x log e base to the power three, और अपॉन में है हमारा वन माइनस थ्री की पावर एक्स का स्क्वायर। ये आया मेरा। अब देखो वन माइनस थ्री की पावर एक्स और ये थ्री की पावर एक्स मल्टी, ये लिखा हुआ है वन माइनस थ्री की पावर एक्स और थ्री की power x log e base पर थ्री, और यहाँ पर वन प्लस थ्री की पावर एक्स और माइनस थ्री की power x log e base to the power three. देखो ये माइनस माइनस है, इसको मैं प्लस कर दूं यहाँ पर, ये प्लस हो गया, ठीक है, ध्यान रखना ये वाला माइनस हट गया यहाँ से, थ्री की पावर एक्स, ठीक है। अब अपॉन में क्या चल रहा है यहाँ पर हमारे, अपॉन में है वन माइनस थ्री की पावर एक्स का होल स्क्वायर, यह है मेरा। अब देखो इस थ्री की power x log e base to the power three के अंदर मल्टीप्लाई करें इसके अंदर, तो ये थ्री की power x log e base to the power three और माइनस थ्री की पावर एक्स थ्री की पावर एक्स, तो थ्री की power two x log e base to the power three, same as it is ये प्लस थ्री की power x log e base to the power three plus three की power two x log e base to the three. Product की हमने यहाँ पर वन माइनस थ्री की पावर एक्स का होल स्क्वायर। देखो ये माइनस के थ्री की power two x log e base to the power three से ये वाले कैंसिल हो गई ये वाली टर्म। अब हमारे यहाँ पर क्या बचा, थ्री की power x log e base to the power three plus three की power x log e base to the power three, तो ये कितना हो गया टू इंटू थ्री की power x log e base to the power three upon में वन माइनस थ्री की पावर एक्स का होल स्क्वायर, और यही हमारा क्या है इसका डिफ्रेंशिएशन, ठीक है। टू टू इंटू थ्री की power x log e base to the power three upon में वन माइनस थ्री की पावर एक्स का होल स्क्वायर। आया सभी को समझ में? ये है हमारा इसका डिफरेंशिएशन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, question number fifth, product rule लगाते हैं, इसको y मानते हैं, ये हमारा u है, ये हमारा v है। By quotient rule, quotient rule क्या है हमारा, dy over dx, differentiate किया v को, ये u है ये v है ना, v को एज इट इज v का स्क्वायर किया, फिर यहाँ पर v एज इट इज, फिर डिफरेंशिएशन ऑफ u, फिर minus u as it is differentiation of v, क्या है root a minus root x, ठीक है। अब देखो ये हमारा, अब root a minus root x D over d x, ये क्या लिखा हुआ है, root a plus root x, ठीक। तो इसका ये तो कांस्टेंट है, वेरिएबल कांस्टेंट का डिफरेंशिएशन जीरो होगा, तो जीरो प्लस एक्स की पावर वन बाय टू का differentiation one by two x की power one by two minus one, मतलब वन अपॉन में टू रूट एक्स। भाई एक्स की power minus one by two होगा, उसको नीचे लिख सकते हैं तो one upon two root x. कुछ टर्म तो ऐसी है जिसको आपको डायरेक्ट याद होना चाहिए, तो ये आया वन अपॉन में, अच्छा वन अपॉन में टू रूट एक्स, ये आ गया हमारा। फिर minus root a plus root x as it is, और इसका डिफरेंशिएशन किया तो जीरो माइनस वन अपॉन में टू रूट एक्स, ठीक है, यह है हमारा। और अपॉन में क्या चल रहा है, square root of a minus square root of x का होल स्क्वायर, यह है हमारा। अब देखो ये क्या लिखा हुआ है, root a minus root x और वन अपॉन में टू रूट एक्स, भैया है हमारा। और यहाँ से देखो minus minus plus root a plus root x, और यहाँ पर आया वन अपॉन में टू रूट एक्स और अपॉन में root a minus root x का होल स्क्वायर, यह है मेरा। अब देखो इसकी इससे मल्टीप्लाई की one upon two root x की इससे, तो आएगा one upon two root a upon x, भाई लिख सकते हैं हम इसको। और यहाँ से वन अपॉन टू, भाई रूट एक्स से रूट एक्स कैंसिल हुआ, same as it is one upon two root a upon root x और प्लस वन अपॉन टू और अपॉन में root a minus root x का होल स्क्वायर। इस माइनस वन बाय टू से plus one by two cancel हुआ। अब देखो one by two root a x, one by two root a x, तो इसे लिख सकते हैं हम रूट ए अपॉन एक्स, भाई लिख सकते हैं क्योंकि one by two one by two one होगा, और यहाँ पर ये नीचे root a minus root x का होल स्क्वायर, ठीक है। तो ये हमारा क्या है इसका सॉल्यूशन, ठीक भाई, लिख सकते हैं इसको। तो देखो या फिर हम इसको लिख देना root a upon root x अलग अलग करके, root a minus root x का होल स्क्वायर, और यही हमारा इसका क्या है डिफरेंशिएशन। आया सभी को समझ में? क्वेश्चन टू लगाना है, क्वेश्चन करोगे तो हो जाएंगे। अब ये देखो question, if y is equals to x into square root of one minus cos two x upon one plus cos two x, इसका डिफरेंशिएशन करना है। अब देखो ये क्या लिखा हुआ है, इसको मैं या u मान के और v मान के कर सकती हूँ, ठीक कर सकते हैं ये, या फिर पहले हम इसको थोड़ा सा सॉल्व करें। हमें पता है one minus cos two theta को भी लिख सकते हैं हम, कुछ क्या लिख सकते हैं, two sine square theta, one plus cos two x को भी लिख सकते हैं टू कोस स्क्वायर थीटा, बता रखा है कोस टू थीटा के फॉर्मूले से क्या होता है one minus two sine square theta, तो ये क्या होगा भाई, ये टू साइन स्क्वायर थीटा इस साइड ले आए तो यहाँ पर क्या आ गया one minus cos two theta. एक तो ये फॉर्मूला है और एक ये फॉर्मूला है कोस टू थीटा का, two cos square theta minus one, तो माइनस वन इधर ले गए तो one plus cos two theta को क्या लिख सकते हैं टू कोस स्क्वायर थीटा। ये मैंने हर क्लास में बताया, ठीक है, ये चीज ध्यान रखना। तो पहले हम इसको सोल्व ही कर देते हैं, y is equals to x into square root of one minus cos two theta को टू साइन स्क्वायर थीटा, और नीचे one plus cos two theta को टू कोस स्क्वायर थीटा लिख सकते हैं। ये इससे कैंसिल हुआ तो y is equals to x into square root of sine theta, ये x है थीटा का x x। तो यहाँ पर हम देखो इसको क्या लिख सकते हैं, square root of sine x upon cos x का स्क्वायर लिख सकते हैं, और भाई इसका भी स्क्वायर एक्स का स्क्वायर है, इस स्क्वायर से ये कैंसिल आउट होगा, तो y is equals to x into sine x upon cos x, तो क्या बन गया ये हमारा tan x, ये tan x होता है, पता है ना sine theta upon cos theta क्या होता है tan x। तो यहाँ पर देखो अब ये इजीली इसको सॉल्व कर सकते हैं। यहाँ पर हम दो प्रोडक्ट हो गए फंक्शन के, u और v, differentiate with respect to x। यहाँ पर लिख देती हूँ बाय प्रोडक्ट रूल, जितना इजी हो सके उतना इजी वे में करेंगे। तो d y over d x is equals to u as it is, differentiation of v, फिर plus v as it is, differentiation of u। ठीक है, अब देखो x tan x का differentiation sec square x plus tan x as it is d x over d x, ये आ गया हमारा वन। ठीक है, तो ये आया x sec square x plus tan x, और यही हमारा क्या है d y over d x। आया सभी को समझ में, ये हमारा क्या है डिफरेंशिएशन। ठीक है, ठीक, इजी हो सकता है तो इजी करो, डिफरेंशिएट मतलब वहां पे हो रहा है हमारा, यहाँ पर हम फॉर्मूला लगा सकते हैं तो अप्लाई कर सकते हैं हम अपना फॉर्मूला। फिर देखो अब यहाँ पे अगर हम डायरेक्ट भी करते तो क्या करते, प्रोडक्ट रूल लगाते, फिर यहाँ पे हमें डिवीजन रूल भी लगाना पड़ता है। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्थ, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ देखो y is equals to this, first function है हमारा y is equals to one upon x plus root one plus x square, ये है, इसको डिफरेंशिएट करना विद रिस्पेक्ट टू x। ठीक, प्रोडक्ट रूल लगा के कर दें differentiation of with respect to x। तो देखो d y over d x, ये आ गया हमारा x plus root one plus x square का होल स्क्वायर, यहाँ पर ये आया x plus root one plus x square और d over d x किसका करेंगे वन का, और minus one as it is d over d x x plus square root of one plus x square. ठीक है, अब देखो ये as it is x plus one upon one plus root x square, differentiation of one, one का कांस्टेंट टर्म है, कांस्टेंट टर्म का डिफरेंशिएशन जीरो और minus d over d x. अब देखो यहाँ पर डिफरेंशिएट करना है, दो फंक्शन की क्या लिखी हुई है सम, तो उनका हमें क्या करना है डिफरेंशिएट, x का डिफरेंशिएशन करेंगे वन प्लस रूट, ये पूरा क्या मानेंगे इसे टी मान ले, वन प्लस एक्स स्क्वायर की पावर वन बाई टू, इसको टी मानेंगे तो टी की power one by two, one by two root वन प्लस एक्स स्क्वायर, और हम फिर इस, जिसको माना है इसका भी डिफरेंशिएशन, डिफरेंशिएशन करेंगे, प्रीवियस क्लास में बताया था। तो वन प्लस एक्स स्क्वायर का क्या हो जाएगा, वन का जीरो और ये एक्स स्क्वायर का टू एक्स, यह है हमारा। और अपॉन में हमारा चल रहा है x plus square root of one plus x square का स्क्वायर। फंक्शंस ऑफ फंक्शंस बताया था ना कल, तो उसी के हिसाब से करा है। देखो यहाँ पर ये root one plus x square function लिखा हुआ है तो इसको हम टी मान के करा, ठीक है। अब देखो क्या हुआ भैया, तो जीरो हो गया, ये तो माइनस में आया, वन प्लस इस टू से टू कैंसिल हुआ तो ये आया एक्स अपॉन में square root of one plus x square, ठीक है। और यहाँ पर x plus square root of one plus x square का होल स्क्वायर, इसको मैं लिख सकती हूँ रूट एक्स, भाई एलसीएम लिया तो root one plus x square और प्लस एक्स अपॉन में वन प्लस एक्स स्क्वायर, और अपॉन में क्या चल रहा है x plus square root of one plus x square का होल स्क्वायर। इसके अपॉन में वन मान के इसे डिवीजन कर दें, भाई इसको डिवाइड कर दें, तो डिवाइड करेंगे तो देखो क्या आएगा, one plus x square plus x upon में square root of one plus x square, यह आ जाएगा वन अपॉन में x plus square root of one plus x square का होल स्क्वायर। एक पावर से ये वाली टर्म कैंसिल हो गई, तो नीचे क्या बचा है यहाँ पर हमारा वन अपॉन में x plus root one plus x square और यहाँ पर ये root one plus x square. या तो आप इसको छोड़ दो ऐसे ही, या फिर आप इसके अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा x square one plus x square और root one plus x square into root one plus x square one plus x square, ठीक है। और यही है हमारा डिफ्रेंशिएशन। ठीक आया सभी को समझ में किस तरीके से क्या प्रोडक्ट रूल ही लगाया है। अब देखो एक क्वेश्चन और रह गया हमारे यहाँ पर, question number two, question number two और देख लो ये क्या लिखा हुआ है, y is equals to e की पावर टू एक्स प्लस ई की पावर माइनस टू एक्स अपॉन में e की पावर टू एक्स माइनस ई की पावर माइनस टू एक्स। इसको डिफरेंशिएट करना है, dy over D x करें डिफरेंशिएट, क्या करेंगे, फॉर u अपॉन v है तो v का square, v as it is, differentiation of u e की पावर टू एक्स प्लस ई की पावर माइनस टू एक्स, फिर minus u as it is, differentiation of v, ठीक है। अब देखो e की पावर टू एक्स माइनस ई की power minus two x as it is, इसको डिफरेंशिएट किया, e की पावर टू एक्स का डिफरेंशिएशन e की पावर टू एक्स और टू एक्स को लेट किया टू मतलब t, तो यहाँ पर जिसको लेट किया टू एक्स का डिफरेंशिएशन करेंगे t आया, फंक्शन ऑफ अ फंक्शन हो गया। फिर प्लस e की पावर माइनस एक्स का डिफरेंशिएशन ई की पावर माइनस एक्स का डिफरेंशिएशन क्या होता है भाई, देखो ई की पावर एक्स का डिफरेंशिएशन होता है ई की पावर एक्स, ई की पावर माइनस एक्स लिखा हुआ है तो पहले क्या करेंगे, इसको एक्स मान के चला तो ई की पावर माइनस एक्स, ई की पावर एक्स का माइनस में हुआ, फिर यहाँ पे माइनस एक्स का डिफरेंशिएशन करेंगे तो माइनस वन, तो ये आ गया माइनस के ई की पावर माइनस एक्स, तो यहाँ पर ये आ जाएगा हमारा, ये हमने इसका किया तो माइनस में आएगा माइनस के टू ई की पावर माइनस के टू एक्स। भाई ये देखो अब यहाँ पे क्या है हमारा, देखो यहाँ पे ई की पावर माइनस टू एक्स, इसको मैंने पूरे को एक्स लेट किया तो ई की पावर एक्स का डिफरेंशिएशन ई की पावर एक्स हो गया, ये टू एक्स है। फिर इस माइनस टू एक्स का करेंगे तो क्या आएगा माइनस के टू, तो ये आ गया ना माइनस के टू ई की पावर माइनस के टू एक्स, ठीक है। तो यही चीज लिखी हुई है। अब देखो ये वो हमारा डिफरेंशिएशन, फिर प्लस ई की पावर टू एक्स प्लस ई की पावर माइनस टू एक्स, यहाँ पर डिफरेंशिएट करो, ई की पावर टू एक्स का टू इंटू ई की पावर टू एक्स और माइनस माइनस प्लस हो जाएगा टू ई की पावर माइनस टू एक्स ये आएगा, और अपॉन में ई की power two x minus e की पावर माइनस टू एक्स का होल स्क्वायर, ठीक है। अब देखो अब हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं, या तो आप इन दोनों की प्रोडक्ट कर दो, प्रोडक्ट कर सकते हैं, प्रोडक्ट करते हैं। देखो भाई इन दोनों की प्रोडक्ट की ये लिखा हुआ है ई की power two x minus e की पावर माइनस टू एक्स, इसको मैंने लिख दिया टू ई की power two x minus two e की पावर माइनस टू एक्स, ठीक है। फिर प्लस ई की power two x plus e की पावर माइनस टू एक्स, और यहाँ पर लिखा हुआ है टू ई की power two x plus two e की पावर माइनस टू एक्स, और अपॉन में ई की power two x minus e की पावर माइनस टू एक्स का होल स्क्वायर। अब देखो यहाँ से अगर हम टू कॉमन लेके करते तो आइडेंटिटी बना के कर देते, लेकिन यहाँ पे आइडेंटिटी नहीं बन रही है, तो हम यहाँ पे क्या करते हैं डायरेक्ट मल्टीप्लाई से की, तो टू ई की पावर टू एक्स ई की पावर टू एक्स ई की power four x minus two e की power two x minus two x, तो ई की पावर जीरो हो जाएगा, या चलो लिख देती हूँ two x minus two x, ठीक है। फिर माइनस इसके साथ की तो टू ई की power minus two x plus two x, ठीक। फिर minus minus plus two e की पावर माइनस के फोर एक्स होगा। फिर ये वाली प्रोडक्ट कंप्लीट हुई, अब इसकी की तो टू ई की पावर फोर एक्स फिर प्लस टू ई की power two x minus two x zero x, फिर प्लस टू ई की power minus two x plus two x और प्लस टू ई की पावर माइनस फोर एक्स, और अपॉन में हमारा है यहाँ पर e की पावर टू एक्स माइनस ई की पावर माइनस टू एक्स। पता है ना, लॉज ऑफ एक्सपोनेंट लगा दिया, मल्टीप्लाई में बेस सेम होने पर पावर ऐड हो जाती है, वही चीज की हुई है यहाँ पर। टू ई की पावर फोर एक्स, ये जीरो एक्स तो माइनस टू आएगा भाई, ई की पावर जीरो, किसी की पावर जीरो होती है तो वन होती है उसकी वैल्यू, तो माइनस टू, ये भी जीरो, फिर प्लस टू ई की power minus four x plus two e की पावर फोर एक्स, ये जीरो, ये ई की पावर जीरो वन, तो ये वन इंटू टू टू आ, ये टू, ये हमारा ई की पावर माइनस और ई की पावर टू एक्स माइनस ई की पावर माइनस टू एक्स, ठीक है। अब देखो यहाँ पर टू ई की पावर फोर एक्स, टू ई की पावर फोर एक्स, तो फोर ई की power four x minus two minus two से ये plus two plus two cancel हो गया। टू ई की power minus four x, two e की power minus four x, four e की पावर माइनस फोर एक्स और अपॉन में ई की पावर टू एक्स माइनस ई की पावर माइनस टू एक्स का होल स्क्वायर। यही हम इसको क्या कर सकते हैं, छोड़ सकते हैं, या फिर आप क्या करना फोर कॉमन लेके कर देना इसको, ठीक है। अब देखो ये कुछ क्वेश्चन है, ये आपको करने हैं, ड्यू योर सेल्फ। देखो find the differential coefficient, product rule लगाना है, यहाँ पर इसको यू मानना, इसको वी मानकर करना, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर भी इसको यू मानना, इसको वी मानकर करना। अब देखो ये लॉग वाला है, यहाँ पर सिर्फ एक ही फंक्शन है, या तो हम देखो इसको चेन रूल वाले मेथड से कर सकते हैं, लॉग एक्स का डिफरेंशिएशन। अगर देखो मैं यहाँ पर लिखूं log x plus square root of x square minus a square है, इसको डिफरेंशिएट करेंगे, नॉर्मली हम डिफरेंशिएट कर सकते हैं भाई इस पूरे को टी मान के, तो हमें पता है लॉग एक्स का डिफरेंशिएशन होता है वन अपॉन एक्स, ये हो गया। फिर इसको डिफरेंशिएट करना है तो वन प्लस इसका डिफरेंशिएशन वन अपॉन में टू स्क्वायर और इंटू में टू, इस तरीके से कर सकते हैं या तो आप, या फिर अब हमें यहाँ पे प्रोडक्ट रूल लगाना है, तो प्रोडक्ट रूल लगाना है तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम एक फंक्शन जनरेट कर लेंगे। तो देखो इसको मैं लिख सकती हूँ one into log x plus square root of x square minus a square. कोई सा भी मेथड लगाओ आंसर सेम ही आएगा, ठीक है। यहाँ पर चेन रूल लगा लो उससे भी सेम आंसर आना है, यहाँ पर प्रोडक्ट रूल लगा लो उससे भी आंसर सेम ही आएगा। मैंने यहाँ पे वन से मल्टीप्लाई करी, कुछ फर्क थोड़ी पड़ेगा, वही वन किससे मल्टीप्लाई करेंगे आना तो सेम यही है। ऐसा क्यों किया मैंने, प्रोडक्ट रूल बनाने के लिए मैंने यहाँ पर वन ले लिया, तो मैं इसको मान सकती हूँ यू और इसको मैंने माना v, तो dy over d x क्या हुआ, u as it is, first as it is differentiation of v, ठीक, फिर प्लस ये एज इट इज Differentiation of u, ठीक है, प्रोडक्ट रूल लगाया यहाँ पर हमने। अब देखो वन एज इट इज, इसका डिफरेंशिएशन करेंगे log x, इसको x मान लेंगे पूरे को, तो वन अपॉन x, जिसको लेट किया है उसका भी डिफरेंशिएशन, तो x का डिफरेंशिएशन वन और इसका रूट x का one by two root x और x square minus a square है, फिर इसका भी डिफरेंशिएशन तो टू एक्स, कॉन्स्टेंट टर्म का जीरो, यह है हमारा। फिर प्लस ये एज इट इज हमने रखा और यहाँ पर इसका कांस्टेंट टर्म का जीरो, तो ये तो जीरो हो गया, ठीक। बचा क्या ये टर्म, टू से टू कैंसिल आउट हुआ, तो यहाँ पर आ गया हमारा ये इसके साथ है one plus x upon square root of x square minus a square और अपॉन में x plus square root of x square minus a square. भाई आया हमारा। अच्छा ये सारा एक साथ ही था, एक सेकेंड, इसको हम लिखेंगे वन अपॉन में x plus square root of x square minus a square और इसको सॉल्व करके आया वन प्लस एक्स अपॉन में square root of x square minus a square, ठीक है, ये चीज लिखी हुई है। अब देखो इसका एलसीएम लोगे, इससे ये वाली टर्म कैंसिल आउट हो जाएगी, तो देखो या चलो आगे कर देते हैं इसको, ये आ जाएगा x square minus a square plus x upon में square of x square minus a square और ये वाले term x plus square root of x square minus a square. इसको इससे कैंसिल हुआ तो क्या आ गया हमारा वन अपॉन में square root of x square minus a square. किसी भी तरीके से कर सकते हैं, आगे तो कैलकुलेशन है, डिफरेंशिएशन करके कैलकुलेशन ही करनी है, ठीक है, बाकी सेम ही है, वही चीज हमने यहाँ पे की, वही ये चीज लिखी हुई है, देखो वही चीज है ना, इसको ऐसे हमने कि कैंसिल होगा तो वन अपॉन में square root of x square minus a square बचेगा, ठीक है। लोग वाले में इस तरीके से कर लेना, प्रोडक्ट रूल लगाना है तो। आप देखो सेम एज इट इज यहाँ पर ये है, इसमें वन इन टू करके कर लेना, या फिर पहले आप इसको चेंज कर लेना, इसको हम चेंज कर सकते हैं, क्या कॉमन लोगे यहाँ से, देखो इसे sec x को लिख सकते हैं वन अपॉन कॉस एक्स और इसे लिख सकते हैं sin x अपॉन में cos x लिख सकते हैं। तो cos x कॉमन लोगे तो cos x से cos x कैंसिल हो जाएगा, तो ऊपर बचेगा वन प्लस साइन थीटा और नीचे बचेगा वन माइनस साइन थीटा। फिर आप नॉर्मली इसको भी सोल्व कर सकते हैं, मर्जी है किसी भी तरीके से करना, ठीक है। अब देखो ये लिखा हुआ है ई की पावर साइन स्क्वायर, तो यहाँ पर आप क्या करना भाई, मल्टीप्लाई में लिखा हुआ है ई की पावर एम एन, भाई ये साइन स्क्वायर लिखा हुआ है तो ई की power sine square one plus x square ये लिखा हुआ है, ई की पावर साइन स्क्वायर थीटा, ठीक है। इसको क्या कर लिखोगे, इसको पूरे को लेट कर लेना, फिर जब जाके सॉल्व कर लेना, ठीक है। ट्राई करके देखना, हो जाएंगे सारे क्वेश्चन।
ठीक, आया सभी को समझ में किस तरीके से हमें क्वेश्चन करने हैं। यहाँ पर ये सारे क्वेश्चंस, पांच क्वेश्चंस हैं, ये आपको करने हैं। ठीक है, तो ये थे हमारे यहाँ पर क्वोशेंट रूल और हमारा यहाँ पर प्रोडक्ट रूल। ठीक है, तो चलिए इस क्लास को यहीं पर फिनिश करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। क्या करना है आपको यहाँ पर क्वेश्चंस करने हैं। ठीक है, थैंक यू।